नमस्कार कोरोना वैस्विक माहमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या क्या होता है ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देशवाशियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिये साथियों ये बात सही है कि अगर करोना से होने वाली मृत्यूदर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिती में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक बन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में ला परवाई जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर बीश सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें ज़्यादा सतर्कता की जरुत है तो ला परवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दोरान पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की सौंस्ताओं को देश के नागिकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की ज़रुत है विशेश कर कंटेंडमेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने बिना गये थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये एक सो तीस करोड देश वास्चों के जीवन की रक्षा करने का अभ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान नतरी कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्राफिक्ता रही ऐसी स्थिती ना आए कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोय देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ति अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही है अक्ति सर्कार प्रदान मंत्री गरीब कल्यानी युजन प्रदान मंत्री गरीब कल्यानी योजन